जिला में चल रही पुलिस भर्ती परिक्रिया स्थगित कर दीगी है। जिला में चल रही परिक्रिया स्थगित कर दीगी है। कॉल लेटर जारी किये गए थे। अभी तक इस भर्ती में चार हजार चार सो इकानवे अभियार्थियों नहीं सालिया है। बुलाए गए अभियार्थियों में से बारा सो तीन अनुपस्टित रही हैं। कुल एक हजार चार सो पेंतालिस महिलाएं और पूरश आरक्षी अभियार्थियों तथा चौनसट ड्राइवर पद के अभियार्थियों ने इस परिक्षा में उत्रिंड भी किया है। कि अब तक 2002 अभियार्थि इस परिक्षा को पास नहीं कर पाई हैं। कि अपनी परिक्षा की तैयारियां जारी रखें जिन अभियार्थियों की परिक्षा पूरी नहीं हो पाई है और जिनको कॉल लेटर जारी किये गए थे उन सभी अभियार्थियों के पंजी कृत मुबाइल पर SMS के माध्यम से उनको संदेश भेजिया जाएगा। कि जिला हमीदबूर में जो भरती है उसके लिए फिजिकल स्टेंडर्ड टेस्ट और फिजिकल एफिशेंसी टेस्ट जो है वो तीन जन्वरी से पंदरा जन्वरी तक चलाया जा रहा है। लेकिन आज हिमाचर परदेश सरकार द्वारा COVID-19 की रोख्थाम के लिए कुछ नए दुशा नगदेश जारी किये गए हैं। इसी संधर्व में तोटिस्टिक रेक्रूट्मेंट कमेटी है जिला हामिरपूर की उसे यह मिलने लिया है। जो शारिविक दक्षता जो परिक्षा जो है अभ्यार्थियों की जो 10 जन्वरी से 15 जन्वरी तक के जो अभ्यार्थि हैं जिनकी यह PSP, PEP test शेश रह गया था। इसे फिल फर्दर नोटेस जो है, पोस्ट कोन किया गया है, सगित किया गया है, मेरा अग्रह है सभी अभ्यार्थियों से कि वे kindly पुलिस लाइन दो सड़का में जिन दिन भी अभ्यार्थियों को 10 जन्वरी से 15 जन्वरी के बीच बुलाया गया था, वो ना आएं, इन सभी अभ्यार्थियों को SMS के जरिये, जो भी future में जो भी dates है, वो notify की जाएंगी, उनके mobile number पर SMS के जरिये बताया जाएगा कि नई dates क्या होंगी, साथी साथ मेरा अग्रह रहेगा कि हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा जो भी COVID-19 की रोगठाम के लिए दिशान देश जारी किये से हमकी पालना की ज़ाएं